हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट डिटेल मिलने वाली है एटीसी से रिलेटेड। सबसे पहले समझते हैं कि एयर ट्रैफिक कंट्रोलर का काम क्या है, पर उससे पहले कौन-कौन सी वैकेंसी निकलती है airport authority of India AAI के द्वारा, मैं उसकी बात कर लेता हूं। दोस्तों अगर मैं E1 की कैटेगरी में बात करूं तो JE जूनियर इंजीनियर में civil, JE mechanical, JE electrical, JE electronics, JE operation, JE commercial, इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसी निकलती है। और एक और है JE एटीसी, अभी जो वैकेंसी निकली हुई है वो JE एटीसी की निकली हुई है। तो आज इस पूरे वीडियो में एटीसी का क्या काम होता है, कितनी सैलरी होती है, एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट होता है, लास्ट प्रीवियसली कट ऑफ कितना गया था, राइट, ये सारी इंफॉर्मेशन जो एटीसी से रिलेटेड जरूरी है आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए, वो सारी चीज आपको आज इस वीडियो में मिलने वाला है। सबसे पहले दोस्तों क्या काम होता है एटीसी का, तो उसको समझने से पहले एयरपोर्ट को समझते हैं। एयरपोर्ट को तीन पार्ट में बांटा गया है। पहली चीज मैं बात करूं एयर साइड, दूसरी चीज की अगर मैं बात करता हूं तो बिल्डिंग टर्मिनल, और तीसरी चीज सिटी साइड। हमेशा एक चीज ध्यान रखिएगा, एटीसी को एयर साइड पर काम करना होता है। एयर साइड का क्या मतलब होता है, एक तो प्लेन से रिलेटेड, और दूसरी चीज जब आप एयरपोर्ट पे जाते हो तो आपने देखा होगा आपको, अ, फ्लाइट में ले जाने के लिए भी बस होती है, राइट, कुछ कार्स होती है जो आपको लेके जाती है, इनको भी कंट्रोल करने का काम एटीसी ही करती है। बिना एटीसी के अथॉरिटी के परमिशन के ये सारी चीजें ड्राइव नहीं हो सकती। तो दोस्तों पूरी शुरुआत करते हैं। आपको ये तो पता चल गया कि मेन काम कहां है। सबसे फर्स्ट अगर मैं डिस्कशन करता हूं तो कि sir junior executive air traffic controller जो कि E1 grade की पोस्ट होती है, उसके लिए क्या-क्या होना चाहिए। तो दोस्तों उसके लिए बैचलर डिग्री 3 इयर्स की आपकी होनी चाहिए, बीएससी होना चाहिए, यानी कहने का मतलब सीधा शॉर्ट बी बीटेक या बीएससी वाले स्टूडेंट जो होते हैं वो इसके लिए एलिजिबल होते हैं। अब बात करते हैं सर कोई एज लिमिट भी है, क्राइटेरिया भी है, तो दोस्तों एज लिमिट भी है, उसकी भी बात कर लेते हैं। पर सबसे फर्स्ट जैसे मैंने बोला बी बीटेक बीएससी वाले इसके लिए एलिजिबल होते हैं एटीसी को फिल करने के लिए। अब बात करते हैं क्योंकि इसके Exam Pattern की जब आप बात करोगे तो उसमें फिजिक्स भी आएगा, उसमें आपके पास, अ, मैथ्स भी आएगा। इसका मतलब जब आपके ट्वेल्थ तक, प्लस टू लेवल तक, ट्वेल्थ तक अगर आपने फिजिक्स और मैथ्स आपने पढ़ा है तो एग्जाम को बहुत अच्छे तरीके से आप क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि आपके लिए चीजों को, क्वेश्चन को सॉल्व करना, अप्रोच बहुत ही आसान हो जाएगा। दोस्तों यहां पर जो मैक्सिमम एज लिमिट होती है वो होती है 27 ईयर्स। जनरल की अगर मैं बात कर रहा हूं, एससी एसटी के लिए 5 ईयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाता है और ओबीसी के लिए 3 ईयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाता है। पीडब्ल्यूडी की अगर मैं बात करूं तो यहां पर 10 ईयर्स के लिए आपको चीजें मिल जाएगी। दोस्तों अगर मैं सैलरी स्ट्रक्चर की बात करता हूं तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा E1 grade junior executive की पोस्ट होती है, जहां पर 40,000 माइनस थ्री परसेंट ऑफ और वन लाख फोर, ये बे बैंड दे रखा है। इन हैंड अगर मैं सैलरी की बात करूं, डायरेक्टली मुद्दे पे आते हैं, तो दोस्तों लगभग जैसे ही आप ज्वाइन करोगे आपको 56,000 की सैलरी आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। अच्छा, इसी के साथ साथ बहुत सारे बच्चों को लगता है सर सीधा हमें टर्मिनल पर भेज दिया जाएगा कि ट्रेनिंग भी कराई जाएगी। ये डिपेंड करता है दोस्तों, यहाँ पर 3 ट्रेनिंग के सेंटर्स भी हैं। जैसे एक ट्रेनिंग का सेंटर की अगर मैं बात करता हूं तो वो, इलाहाबाद के अंदर, और एक ट्रेनिंग के सेंटर की बात करता हूं तो गोंडिया में है और एक हैदराबाद के अंदर जो सेंटर है इसका। तो कितनी बार छह सिक्स मंथ के लिए सेंटर पे भेज दिया जाता है, जहां पर आपको ट्रेनिंग कंप्लीट किया जाता है, उसके बाद टर्मिनल पर भेजा जाता है, राइट, या उसके बाद आपको एयर ट्रैफिक कंट्रोलर का काम दिया जाता है और आपकी रेगुलर जो इवन जो ग्रेड होती है वो स्टार्ट हो जाती है। बहुत बार डायरेक्टली आपको आपको वर्क स्टेशन पर भेज दिया जाता है और वहीं पर आप सीखते हो, वहीं पर आपकी ट्रेनिंग भी होती है, वहीं पर आपको काम समझाया जाता है। तो इस तरीके की चीजें होती है। तीन जगह ट्रेनिंग सेंटर भी है। अब बात करते हैं दोस्तों यहां पर पे स्केल की भी बात कर दी मैंने, छप्पन हजार के आसपास कि आपको पे बैंड आपको और भी कह सकते हैं कि सैलरी आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों Syllabus और वेटेज क्या है। तो यार इस एटीसी का दो पार्ट में पोर्शन में क्वेश्चन पूछा जाएगा। पहला होगा जिसको पार्ट ए बोला जाता है और दूसरा पार्ट बी। पार्ट ए की अगर मैं बात करता हूं तो इंग्लिश लैंग्वेज की आती है, दूसरा general intelligence, reasoning, general aptitude, numerical ability और जनरल नॉलेज और अवेयरनेस। कहने का तात्पर्य बस इतनी सी चीज है कि इंग्लिश जो है वो फिक्स है, 20 नंबर का आएगा, काफी अच्छा खासा वेटेज होता है। जनरल इंटेलिजेंस यानी मैं रीजनिंग की बात करूं, जो ऑलरेडी आप एसएससी अगर कोई भी JE की प्रिपरेशन करते हो रीजनिंग आता है, आपने पढ़ रखा है, 15 नंबर का आता है। क्वांटिटी एप्टीट्यूड जिसको न्यूमेरिकल एबिलिटी बोला जाता है वो भी 15 नंबर का आता है, और करंट अफेयर अवेयरनेस ये सारी चीजें जो होती है ये 10 नंबर का आता है। टोटल 60 मार्क्स का आपके पास पार्ट ए का क्वेश्चन होगा। पार्ट बी में सिर्फ मैथमेटिक्स और फिजिक्स के क्वेश्चन होते हैं, total 60 question, each question carry 1 marks. और सबसे खास बात है नेगेटिव मार्किंग एटीसी में नहीं होती है, यानी आपने सही क्वेश्चन किया आपको मार्क्स मिलेंगे, आपने गलत भी अटेम्प्ट किया तो आपको कोई मार्क्स नहीं करे, कटेगा। और इसी वजह से एटीसी का कट ऑफ भी जो मैं डिस्कशन करूंगा वो आप फील करोगे थोड़ा सा हाई जाता है। लास्ट ईयर सबके जो कट ऑफ है 2-3 साल का, मैं कंपेरेटिव टर्म्स में आपको बताऊंगा ताकि आपकी इस साल की प्रिपरेशन आसान हो सके दोस्तों। अब बात करते हैं टोटल क्वेश्चन मैंने पहले ही बताया 120, टोटल टाइम भी जो होता है वो 120 मिनट, यानी हर एक क्वेश्चन के लिए आपको लगभग एक मिनट दिया जाएगा। एक, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, टोटल 120 मार्क्स का होता है। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखे होते हैं, राइट, और there will be no negative marking. इसका मतलब एक भी क्वेश्चन को छोड़ के आना यह आपके लिए गलत साबित हो सकता है, राइट। तो क्वेश्चन तो सारे करके आना है। अब बात करते हैं कि सर थोड़ा सा हमें यह बताइए कि सर Syllabus क्या है। तो दोस्तों और उसके बाद कट ऑफ की बात करते हैं। सबसे पहले रीजनिंग के Syllabus के लिए रिगार्डिंग ऑलरेडी एक सेशन लेने वाले हैं जिसके अंदर नॉन टेक के 60 आउट ऑफ 60 मार्क्स कैसे लाया जाए उसके बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक ऑलरेडी सबको पता है। कोई भी JE की प्रिपरेशन करते हो तो इंग्लिश कभी-कभी आपको देखने को मिलता ही है। इसी के साथ अगर मैं बात करता हूं तो आपको इसके साथ साथ ही जो रीजनिंग है वो देखने को मिलता है, कुछ क्वेश्चन क्वांटिटी एप्टीट्यूड और करंट अफेयर तो आप लोग प्रिपरेशन करते हैं, तो वो टॉपिक से कहीं ना कहीं आप लोग फैमिलियर हैं। बात मैथमेटिक्स की करते हैं और बात फिजिक्स की करते हैं जो कि पार्ट बी है।
तो दोस्तों मैथमेटिक्स के Syllabus में क्वाड्रिक इक्वेशंस, इससे रिलेटेड क्वेश्चन, बाइनोमियल थ्योरम से रिलेटेड क्वेश्चन, स्ट्रेट लाइन से रिलेटेड क्वेश्चन, डिफरेंशियल इक्वेशंस, इंटीग्रल जिसमें राइट डेफिनेट और इनडेफिनेट दोनों ही, maxima minima, differentiation, limits and continuity, matrix, probability, permutation and combination. ये वो टॉपिक है जहां से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आपको मैथमेटिक्स में देखने को मिलेंगे। इसमें कुछ आप ये सारे टॉपिक वही है दोस्तों जो आप गौर से देखेंगे तो आपने 12वीं क्लास से पहले पहले ये सारे टॉपिक पढ़े हुए होते हैं। अब बात करते हैं फिजिक्स के Syllabus के अंदर। तो दोस्तों electrostatic, thermal physics, mechanics, moving charge with magnetism, modern physics, wave and optics, scalar and vector, electricity, electromagnetism और मिसलिनियस करके भी कुछ छोटे-छोटे ऐसे चैप्टर्स होते हैं, इससे रिगार्डिंग भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये तो मैंने फिजिक्स और मैथमेटिक्स की Syllabus की बात की। अब बात करते हैं कि सर कट ऑफ क्या जाता है वो थोड़ा बताइए। तो दोस्तों सीधी बात करते हैं कट ऑफ की। यहां पर अगर मैं एटीसी की बात कर रहा हूं सिर्फ, तो दोस्तों 2018, 21 और 22, 22 यानी लास्ट ईयर ही इसका एक और पेपर हुआ था। अगर मैं कट ऑफ की बात करूं तो जनरल के लिए 99.820, 2021 में 93 और 2018 में 87, ईडब्ल्यूएस के लिए 99.532, 2021 की अगर मैं बात करता हूं 89.763 और ओबीसी की बात करता हूं 99, 89। कुल मिला के अगर आप 95 से ऊपर लेके आते हो तो आप थोड़े सेफ साइड में हो। और मैं आपको हमेशा बोलूंगा कि आप 100 की तरफ जाने की कोशिश करिए, कंपटीशन बहुत ज्यादा है। हर एक बच्चा जो इंजीनियर है जनरली एटीसी का पेपर लिखता है, तो आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी और बढ़ती है, क्योंकि टेक्निकल सब्जेक्ट सबका ठीक ठाक होता है। जो पार्ट ए है उसके अंदर आपको थोड़ा और एफर्ट लगाने की जरूरत होती है। पार्ट बी भी आपको थोड़ा डेडिकेटेड होने की जरूरत है। उसके पीछे रीजन है कि हमने बहुत पहले पढ़ा होता है, राइट। और आपने फिजिक्स और जो मैथमेटिक्स है वो मैथमेटिक्स तो फिर भी अगर आप इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से, मैकेनिकल ब्रांच से तो M one, M two, M three तक आता है, तो आप कहीं ना कहीं कोरिलेट कर सकते हो। पर फिजिक्स का जो पोर्शन होता है वो कंप्लीटली हमारा छूट चुका होता है। तो कुछ टॉपिक आपने इंजीनियरिंग में पढ़े होंगे, कुछ टॉपिक ट्वेल्थ तक ही पढ़े होंगे, तो आपको थोड़ा सा रिवाइज करने की जरूरत है। आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, पूरी टीम हमारी है। यूट्यूब पे आप लोगों के लिए क्लासेज भी स्टार्ट हो ही रही है। तो ये तो दोस्तों कट ऑफ की बात कर ली। कट ऑफ के साथ साथ कुछ चीजों का और डिस्कशन मैं कर लेता हूं कि आ, क्या क्या काम होता है, वो भी मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूं कि यार एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की अगर मैं बात करी, थोड़ी Job Profile की भी बात कर लेता हूं। तो दोस्तों यहां पर आपको सबसे पहले रिटन पेपर होगा। रिटन पेपर क्वालिफाई करने के बाद आपके पास सेकंड फेज होगा, that is called voice test. यहां पर 2-3 मिनट का वो टेस्ट होता है, एक पैराग्राफ दिया जाता है और उस पैराग्राफ में आपको पढ़ना होता है, राइट, जिसमें वो चेक करते हैं कि आप इंग्लिश में, वो पूरा पैराग्राफ इंग्लिश में ही होता है, इंग्लिश में वो चेक करते हैं कि आप सही तरीके से प्रोनाउंस कर पाते हो, यानी सही तरीके से बोल पाते हो कि नहीं पाल पाते हो, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप अटक पा रहे हो या आप ऐसे वर्ड में बात कर रहे हो जिसमें कोई सुनाई नहीं दे रहा प्रॉपर तरीके से, तो उसके लिए आपको वॉइस टेस्ट किया जाता है। और उसके पीछे रीजन भी है।
एटीसी का काम होता है जो पायलट होते हैं उसके साथ कम्युनिकेट करना, और पायलट के साथ कम्युनिकेट आप इंग्लिश में करते हो क्योंकि जो इंटरनेशनल जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश है। तो आप जनरली जो कम्युनिकेट करते हो पायलट के साथ वो इंग्लिश में कम्युनिकेट करते हो, और आपका काम ही उस कम्युनिकेशन का है कि फ्लाइट ऊपर से जा रही है तो आपको बताना है कि थोड़ा साइड हो जाओ, किस एल्टीट्यूड पर जाना है, किस सारी चीजें आपको बतानी होती है, और वो सारा कम्युनिकेशन इंग्लिश में होता है। और वहां पर वॉइस का क्लियर एंड लाउड होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, और इसी वजह से वॉइस टेस्ट होता है, और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। इसका मतलब पहला रिटर्न क्वालिफाई करेंगे, फिर एक वॉइस टेस्ट होगा, और तीसरी चीज आपकी फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। सैलरी छप्पन हजार बताई दिया, प्रोफाइल बहुत अच्छी है। एक और खास बात, हमेशा एटीसी कैसे काम करता है तो उसके लिए मैं बता देता हूं। डीजीसीए एक अथॉरिटी बॉडी होती है, और उससे भी इंटरनेशनल लेवल पे आईसीएओ एक इंटरनेशनल ग्लोबल आपके एविएशन बॉडी है जो कि रूल रेगुलेशन बनाती है, और डीजीसीए उसी रूल रेगुलेशन को फॉलो करती है। तो जो डीजीसीए ने एक रूल रेगुलेशन बनाया उसके हिसाब से आपको काम करना पड़ता है एटीसी को। सबसे खास बात, डीजीसीए ने एक रूल रेगुलेशन बनाया है कि हर एक एटीसी को एक वीक के अंदर लगभग 24 आवर का वर्कलोड मिलना चाहिए, यानी काम करना चाहिए। आपको मैं बता दूं, यहां पर तीन शिफ्ट में काम होता है, मॉर्निंग, डे टाइम और नाइट शिफ्ट होती है। नाइट शिफ्ट के बाद हालांकि दो दिन की छुट्टी होती है। अगर आपके पास इस और नाइट अगर शिफ्ट मिलती है तो नाइट अलाउंस भी आपको मिलता है, उसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। साथ में एक और खास बात, कितनी बार स्टाफ के शॉर्टेज होने की वजह से आपको एक्स्ट्रा वर्क भी दिया जाता है, पर उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उसके लिए आपको ओवर टाइम अलाउंस भी, ओवर टाइम भी आपको मिलता है। इसका मतलब अगर आप एक्स्ट्रा काम करते हो तो आपको, आपको एक्स्ट्रा पेमेंट भी मिलेगा। बट इसका भी ध्यान रखती है डीजीसीए कि आपके ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना बने, क्योंकि आपको पूरी स्क्रीन पे कंटिन्यू मॉनिटर करना पड़ता है कि फ्लाइट सही जा रही है कि नहीं जा रही है, क्या वो सही पाथ को फॉलो करने कर रही है कि नहीं कर रही है। इसका मतलब आपका काम बहुत ही ज़्यादा सीरियस वर्क होता है, तो वो ऐसा भी नहीं चाहते कि आप बहुत ज़्यादा प्रेशराइज होकर काम करें, आप कहीं इधर उधर जा नहीं सकते। जब आपको काम दिया जाता है तो आप बहुत ही सीरियस होकर स्क्रीन पर उस चीज़ को मॉनिटर करते हो, जो पायलट होते हैं उससे कम्युनिकेट करते हो, तो ये काफ़ी सिंसियरिटी वाला वर्क है और इसको डीजीसीए बहुत अच्छे तरीके से जानती है, इसलिए वर्कलोड को लिमिट करना यहां पर बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो मेरे ख्याल से काफी कुछ इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के थ्रू एटीसी के बारे में मिल गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, हमारी पूरी टीम आपके उस डाउट को सॉल्व करेगी। Till that, thank you very much, all the very best, जय हिंद दोस्तों।